लोकसभा चुनाव के दौरान दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने दिल्ली की महिलाओं से वादा किया था कि वो हर महीने एक हजार रुपये दिल्ली की माताओं और बहनों को देंगे। अब चुनाव खत्म हो चुका है और बीजेपी इसे मुद्दा बना रही है। दरअसल दिल्ली बीजेपी प्रदेश महिला मोर्चा के नेतृत्व में आज महिलाओं ने नारेबाजी और प्रदर्शन किया। इन प्रदर्शनकारी महिलाओं ने हजार रुपये प्रति महीने दिए जाने की मांग की। हरिकिशन पब्लिक स्कूल के बाहर दिल्ली की अलग अलग जगहों से पहुंची महिलाओं ने कहा कि सरकार ने हर महीने हजार रुपए देने का वादा किया है, लेकिन वो राशि अभी तक नहीं मिली। हाथों में पोस्टर, बैनर, तख्तियां लेकर पहुंची महिलाओं ने दिल्ली सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। बता दें कि महिला मोर्चा की कार्यकर्ता और महिलाएं दिल्ली सरकार में मंत्री Atishi के घर पर प्रदर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं। हालांकि प्रदर्शन से पहले महिलाएं एकजुट हुई और दिल्ली सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। प्रदर्शन के दौरान महिलाओं ने कहा कि arvind kejriwal सरकार हर बार बड़े बड़े वादे करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं करती। ना तो दिल्ली में पीने का साफ पानी आ रहा है, ना ही बिजली मुफ्त मिल रही है। arvind kejriwal ने चुनाव प्रचार के दौरान वादा किया था कि हम दिल्ली की महिलाओं को एक हजार रुपये प्रति महीना देंगे, लेकिन अब arvind kejriwal अपने वादे पूरे नहीं कर रहे, जिसकी वजह से आज हम लोग यहां पर प्रदर्शन करने के लिए पहुंचे हैं। दिल्ली सरकार के वादे के मुताबिक चुनाव आचार संहिता हटने के बाद इस योजना को अमली जामा पहनाया जाना था, लेकिन अब चुनाव खत्म हो चुके हैं और देश को नई सरकार भी मिल गई है। ऐसे में दिल्ली की अधिकतर महिलाओं का ये सवाल है कि ये पैसा कब तक हमारे खाते में पहुंचेगा। जानकारी के मुताबिक इस साल ये योजना सितंबर अक्टूबर तक धरातल पर नजर आ सकती है, लेकिन अभी दिल्ली की महिलाओं को हजार रुपए प्रति माह के लिए इंतजार करना होगा।